नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूं आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। आज हम बात करने वाले हैं यार, मेरे सब्सक्राइबर हैं एक और उनको प्रॉब्लम ये आ रही है, जो पीछे वाला दरवाजा है वो ना तो अंदर से खुल रहा है ना तो बाहर से खुल रहा है, ठीक है, दोनों तरफ से कहीं से भी नहीं खुल रहा है। तो सबसे पहले तो मैं बता दूं, देखो आपको ये पैनल रिमूव करना पड़ेगा, पर अब रिमूव कैसे करना है, क्योंकि देखो दरवाजा खोल के तो आसानी से आप रिमूव कर सकते हैं पैनल, बट अंदर से रिमूव करना थोड़ा सा ट्रिकी है। मैं आपको रिमूव करके अभी दिखा देता हूं। तो जिन लोगों ने पीछे का पैनल रिमूव अभी तक नहीं किया उनके लिए भी ये बहुत यूजफुल हो जाएगा। सिर्फ दो टूल्स का यहाँ पे आपको जरूरत पड़ेगा। एक टूल जो आपको जरूरत पड़ेगा वो आपको ट्वेंटी नंबर की स्टार एलन की चाहिए, ठीक है, और दूसरा जो टूल आपको मतलब जरूरत पड़ने वाली है वो एक सिंपल स्क्रू ड्राइवर है। तो ये पैनल रिमूव करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे एक स्क्रू देखेंगे, ये स्क्रू आपको रिमूव करना पड़ेगा, ठीक है। ये स्टार एलन की के मदद से ही रिमूव हो पाएगा। और ये जितने भी स्क्रू आप खोलेंगे इनको संभाल के रखना, उसका रीज़न यही है मार्केट में नहीं मिलते हैं, मैं बार बार बोलता हूँ आपको। तो पीछे का डोर जो है वो चाहे मतलब राइट साइड वाला हो चाहे लेफ्ट साइड वाला हो, दोनों का प्रोसीजर सेम रहने वाला है, कोई इसमें जो है चेंजेस नहीं है। अगर अंदर से आप खोल रहे हैं तो सेम प्रोसीजर आपको अप्लाई करना है। हालांकि पैनल रिमूवल की ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं, उसका डिस्क्रिप्शन में आपको मैं लिंक दे दूंगा कैसे रिमूव करना है। तो पहले इसको रिमूव कर लेंगे हम, ठीक है, और उसके बाद में इसको रिमूव कर लेंगे। तो दोनों को रिमूव कर लेता हूँ, उस वीडियो में जाके आप देख भी सकते हैं इनको कैसे रिमूव करना है। ये पैनल पूरा खोलने का तरीका भी उसमें बताया मैंने, वो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, वो आप देख लीजिए। तो पहले इन दोनों को मैं रिमूव कर लेता हूँ। तो एक स्क्रू मैं यहाँ से रिमूव कर चुका हूँ और एक स्क्रू यहाँ से रिमूव कर चुका हूँ, और यहाँ पे एक क्लिप जैसा आता है, ठीक है, वो क्लिप भी मैं रिमूव कर चुका हूँ यहाँ से। ये तीनों चीज़ें रिमूव करने का आपको मैंने ऑलरेडी बताया है वीडियो में, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। ये तो तीनों रिमूव हो जाएंगे ईजिली। अब अपने को पुल आउट करना है इसको, ठीक है। तो इसको सिंपली ऊपर खींच लेंगे, बाहर आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए आराम से बाहर आ गया। उसके बाद में आपको ये हैंडल खींच लेना है बाहर में, पर यहाँ पे क्लिप लगा रहता है, उसको निकालना मत भूलिएगा। वो क्लिप निकालने का तरीका मैंने आपको वीडियो में बताया है, वो वहां जाके आप देख सकते हैं। तो ये हैंडल अपना रिमूव हो चुका है, ठीक है। ये हैंडल निकल गया, यहाँ से ये निकल गया और यहाँ से एक स्क्रू निकल गया। अब एक स्क्रू और छिपा रहता है, वो यहाँ पे है, ठीक है, ये वाला। तो ये स्क्रू भी अपने को रिमूव कर लेना है। अभी यहाँ पे जो स्क्रू लगा है इसको रिमूव करने के बाद में सिर्फ एक चीज बच जाती है खोलने के लिए, वो बचता है ये, ठीक है। तो इसको आप सिंपली ऐसे रिवॉल्व करेंगे, रिवॉल्व करने के बाद में ये निकल जाएगा बाहर, ठीक। ये घुमाया, घुमा के ये बाहर निकल जाएगा और इसको आप नीचे प्रेस कर दीजिए, ठीक। तो इतना काम अभी हो गया हमारा, ये प्रिपरेशन हो गई पैनल को रिमूव करने के लिए अंदर से, ठीक है। क्योंकि दरवाज़ा खोल के बहुत ईजी है इसको रिमूव करना, बिना दरवाज़ा खोले आपको मैं इसको रिमूव करके अभी दिखाता हूँ। तो अभी आपको ये स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी, फ्लैट हेड स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए, ठीक है। इसको आप सिंपली यहाँ पे फंसाइए, ठीक है, इसके अंदर में, और यहाँ पे गैप बना है थोड़ा सा, उस गैप में फंसा के इसको पुश कर दीजिए, ठीक? ये यहाँ पे फंसाया, फंसा के ऐसे इसका लॉक जो है वो एक रिमूव हो जाएगा, ठीक है? तो ये गैप बन गया यहाँ पे। अब ये गैप बनने के बाद में फिर आपको इसको पूरा ऐसे करके धीरे धीरे रिमूव करना पड़ेगा, ठीक? यहाँ पे हाथ फंसाइए और थोड़ा खींचने की कोशिश कीजिए तो ये आराम से रिमूव हो जाएगा, ठीक? और ये लॉक जो है इसको ऐसे करके आप निकाल सकते हैं बाहर आसानी से, ठीक है? सेम इसी तरह अपने को नीचे का लॉक भी खोल लेने, ठीक है? यहाँ पे ऐसे करके हाथ फंसाइए, ठीक है? और इसको खींच लीजिए बाहर में, ठीक? तो ये पैनल आपका इजीली रिमूव हो जाएगा, इसमें कोई परेशानी नहीं आएगी। ये अंदर बैठे ही मैं खोल रहा हूँ, आपको दिखा देता हूँ, दरवाज़ा मेरा बंद ही है, ठीक है? तो ये पैनल आपका सिर्फ अभी नीचे में एक लॉक बचा है, दिखा देता हूँ, ठीक है? तो ये नीचे में जो लॉक बचा है इसको भी आप अभी रिमूव कर लेंगे इजीली, ठीक है? तो ये लॉक निकल जाएगा, उसके बाद में अपना पैनल जो है वो अंदर से ही इजीली रिमूव हो जाएगा। देखो गाड़ी के अंदर ही बैठा हूं मैं, कोई ऐसा नहीं है कि आपको कुछ बाहर में जाके करके दिखा रहा हूं। तो ये पैनल मेरा निकल चुका है गाड़ी के अंदर बैठे बैठे, राइट? ये तो हो गई एक चीज। तो अभी कुछ इस तरह का नज़ारा आपके सामने में होगा। ये फिल्म आपको हटानी पड़ेगी, देखो मैंने दोबारा लगाई है, तो ये फिल्म आपको हटा के फिर इजीली जो है एक्सेस हो जाएगा। तो अभी अगर आप चाहें तो इसको निकाल भी सकते हैं, नहीं भी निकाल सकते हैं, आपके लिए ऑप्शन है। पर अगर निकालना है आपको तो पीछे में ऑरेंज कलर का जैसे देख रहे हैं लॉक लगा है, इस लॉक को आपको खाली उस तरफ में पुश करना है और फिर ये इजीली निकल जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार करके। ये देखो इस तरह से किया, ठीक है, ये लॉक रिमूव हुआ और फिर सिंपली इसको नीचे को खींच लेना है, मतलब वायर ऊपर कर देनी है, तो ये आराम से ऐसे इस तरह से आपका निकल जाएगा बाहर में, राइट। तो अभी ये हमारा वर्क करने के लिए, काम करने के लिए एकदम रेडी है। अब यहाँ पे हम इजीली काम कर सकते हैं, सिर्फ अपने को ये फिल्म उतारना रह गया। फिल्म अभी तो खैर मैं ऐसे ही खींच दे रहा हूँ जैसे नॉर्मली, तो खींचना नहीं है आपको, यहाँ से काट काट के निकालना है इसको। उससे फ़ायदा ये होगा आप दोबारा आप इजीली लगा सकते हैं, आपको दूसरा जो ग्लू है उसको खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप काट के निकालते हैं तो ईजिली आप सेम पेपर को दोबारा यूज़ कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं आएगी उसमें। तो जब आप प्लास्टिक वगैरह सब चीज़ निकाल देंगे अभी, उसको सब कुछ करने के बाद में कुछ ऐसा सिनेरियो आपके सामने में आ जाएगा। ये वाली जो वायर है ये आपके लॉक अनलॉक वाली है और ये वाली जो वायर है आपका ग्रैब हैंडल, मतलब पुल करने, पुल करके खोलने वाली, अंदर से जो पुल करके खोलते हैं ना, तो ये ऐसे आगे जाती है फिर दरवाज़ा खुलता है। तो जब आपकी गाड़ी लॉक रहेगी तो इसका कोई यूज़ नहीं रहेगा, ठीक है, ना बाहर से ना अंदर से आपका दरवाज़ा नहीं खुल पाएगा। तो पहले तो आपको देखना है कि लॉक अनलॉक हो रहा है यहाँ के नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये ऊपर की तरफ में अनलॉक है और नीचे की तरफ में लॉक है, ठीक है। तो इसको पहले मैनुअली आप ऊपर की तरफ में अनलॉक कर दीजिए, राइट। तो ये अनलॉक हो चुकी है हमारी गाड़ी। फिर भी मैं बता देता हूँ, अगर हो सकता है कि ये वाली वायर भी आपकी अंदर लॉक में जाके निकल चुकी हो, तब उसको पहले आपको मैनुअली अनलॉक करना पड़ेगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार।
यहाँ पे जो ये वाली वायर है ना, ठीक है, ये नीचे की तरफ़ अगर हो जाएगी तब आपकी गाड़ी लॉक है, और ऊपर की तरफ़ अगर हो जाएगी तब आपकी गाड़ी अनलॉक है, ठीक है। ये लॉक हो गया, राइट, और ये अनलॉक हो गया, ये लॉक और ये अनलॉक। तो पहले इसको ध्यान देना है आपको कि ये कहीं ऐसा तो नहीं है कि आ, मतलब मैनुअली भी आप कर रहे हैं तो लॉक ही रह रही है आपकी गाड़ी। तो इसको पहले ऊपर की तरफ़ में, ऐसे ऊपर की तरफ़ में पुल करके आपको इंश्योर करना है कि ये अनलॉक पोजीशन पे है, ठीक। और उसके बाद में अंदर से खोलने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ बाहर से ये देखो, ये ग्रैब हैंडल आपका आ रहा है, यहाँ पे जुड़ रखी है वायर इसकी, तो ये बाहर से दरवाजा खोलने का यहाँ से ऑप्शन है। तो इसको आपको नीचे को प्रेस करना पड़ेगा ये चीज को, ठीक है। तो मैनुअली आप इसको यहाँ देख रहे हैं ना, ये, ये जुड़ रहा है यहाँ आके। देखो इससे अच्छा यार एक्सप्लेन नहीं कर सकता मैं, तो आपको समझना पड़ेगा कुछ ऐसा करके ही। ये वायर देखो ये ऊपर से आ रही है यहाँ दरवाजे से और ये नीचे जाके यहाँ जुड़ रही है, तो इसको आप नीचे को प्रेस करेंगे, ठीक है, तो आपका डोर खुलना चाहिए। ये देखो थोड़ा ताकत लगेगा। मतलब कहने का ये है कि सिंपली इसको नीचे को प्रेस करेंगे, दरवाजा आपका आराम से खुल जाएगा। ये प्रेस किया और ये दरवाजा खुल गया फर्स्ट क्लास। तो इस तरह से खुलेगा और खोलने के बाद में फिर आप लॉक चेक कर सकते हैं कि कहीं पे कनेक्शन खराब तो नहीं है, टूटी फूटी तो नहीं है। तो इतने से आपका काम बनने वाला है, बनना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा कुछ खास मैकेनिज्म नहीं है, बहुत सिंपल मैकेनिज्म है इस लॉक के काम करने का। तो आशा करता हूँ छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।